तो आज एक छोटा सा सेशन करने वाले हैं जिसमें मैं यह जो कोशन है बहुत इंपॉर्टेंट कोशन है आज पीएस पीओ और और अरब एक्जाम के लिए टू दी पार हंड्रड प्लस टू दी पार हंड्रड देखने में बहुत सिंपल है करने में भी एक्चुली सिंपल है लेकिन कुछ एक स्टूडेंट को शायद यह नहीं आता है तो मैंने सोचा क्यों आप स्टूडेंट को यह में पार श्याले बन जाता है तो यह तो शायद आपको अल्रीड प्लस ट्री में लिजुब बन जाता है जब यह ब्रैकेट़ आती हैं ऐसा कुछ चाहिए तो यह सीधा multiply हो जाता है तो यहां पर एक dot भी होगा m multiplied by n तो it becomes 12 इसको अगर मैं solve करने की कोशिश करूँ तो it becomes तो अगर यहां पर 4 होता तो मैं यहां पर 4 भी लगा देता तो this is as simple as it is तो similar way में यह भी है यह वाला funda और यह वाला funda this is same right तो चलिए एक question बहुत important सा question है मैंने आपको formula तो करवा दिया है कुछ ज़्यादा सीखने लाएक उसमें था नहीं 99% students को यह formula आते होंगे लेकिन यह question है I think बहुत सारे students इसको solve कर पाएंगे लेकिन जो नहीं कर पाएंगे उनके लिए यह question है आपके लिए 2 the power 100 इसकी value क्या होगी ऐसा भी question आ सकता है कि देखिये 7 की पार आप कहे लिए 6 9 7 9 प्लस 7 दी पार 6 7 9 इसकी क्या value है जी अगर आपसे यह पूछिया जाता है options में option छोड़िए मैं आपको solve करके दिखाता हूँ तो सीज़ा सीज़ा देखिए इसमें common ले सकते हैं 2 की पार 100 इसको common पकड़ ली थी है तो अंदर क्या बचा 1 प्लस 1 राइट 2 की पार 100 इसको प्लस कर दीजिए 2 आ गया लेकिन है इसकी power क्या है एक अभी वापिस से आईए यह multiplication वाला यह देखिए यह use करेंगे हैं यह वाला formula तो it becomes 2 पार 100 multiplied by 2 पार 1 is equal to 2 पार 101 तो यह आपका answer है बहुत simple question है करने को मैं आपको 10 question करके दिखा सेबता हूँ लेकिन यह देखिए यह वाला funda समझ लीजिए चाहे अगर मा लीजिए यहाँ पे question होता 2 पार 10 प्लस 2 पार 10 तो इसकी क्या value होती तो इसका answer क्या होता तो simple way में अपना दिमाग चलाईए it becomes 2 पार 11 कोई भी ऐसा question है जैसे यह वाला question भी आप देख लीजिए simply आप में यह देख लिए 7 पार 6, 7, 9 common ने का लिया 1 plus 1 यहाँ पे तो 2 आ जाएगा लेकिन यहाँ पे देखिए अगर ऐसा कुछ होता आप कहलीजिएगी ऐसा कुछ लिखा होता यह 7 बार होता 7 पार 6, 7, 9 प्लस 7 पार 6, 7, 9 यह 7 बार होता तो प्लस 1, प्लस 1, प्लस 1 तो 7 पार 6, 7, 9 9 प्लस 7 पार 1 तो 7 पार 6, 8, 0 इस कांसर बन जाता तो ऐसा कोशन पेपर में आ सकता है यह तो 2 तक की वैल्यू थी न अगर ऐसा कुछ आ जाए 3 पार 10, प्लस 3 पार 10 प्लस 3 पार 10 इसका वैल्यू मुझे बताईए चाहे ऐसा भी लिखाओ 3 पार 100, 3 पार 100, 3 पार 100 ऐसा एक कोशन आजए आपके पास तो आप क्या करेंगे तो सिंपली कॉमन निकाल यह 3 पार 100, 1 प्लस 1 प्लस 1 और 3 पार 100 मैल्टिपलाट पार 3 पार 1 और 3 पार 101 बहुत सिंपल सा कोशन था ये मुझे एक student ने मुझे कल ही भेजा था इससा ये solve करके मुझे बताईए मुझे करना है ये question तो मैंने सोचा क्यों नहीं इसका एक session बना के आपके लिए लाया जाए राहू जी आपके लिए था राहूल दिवेदी ये ही था इनका नाम शाय है राहूल दिवेदी था इनका नाम ऐसा कुछ नाम था इनका राहूल दिवेदी छी था राहूल दिवेदी जी आपने ये question मुझे भेज़ा था और मैं उसका solution करके मैंने आपको प्रोवाइड किया है link मैं आपको जरूर भीज़ दूँगा ऐसे question आप देखिए 3 की पार ऐसा भी हो सकता है question नहीं साब आसकता है कि 4 की पार 10 जादा space नहीं है 4 की पार 10 गार प्रोड की पार 10 गार गया तो इसका answer किया आएगा इसका answer आएगा चार की पार 11 तो ये चीज का एक ध्यान रखिए, ये दो बार था, 2 की वेल्यू से 100 है, तो common करके याँ पर 2 की वेल्यू और 1 आएगी, तो इस तरीके से आप ये question बहुत simplified way में कर सकते हैं, ऐसे question देखके paper में बिल्कुल घबराना नहीं है, जो simplification के question है कई बार उन में ये certs and indices बहुत use हो ये link जो है description में available है, और हमारी जो pen drive course है, वो available है bank exam study.com पर ये आप यहाँ पर call करके, जो है कुछ भी आपको detail चाहिए, आप call करके details भी ले सकते हैं, आज के लिए इतना ही, बहुत छोटा सा session किया था मैंने, ये actually एक doubt clearing session था, आप बहुत सारे students मुझे mail करते हैं, उन में से बहुत सारे questions जो है, उसका मैं videos बनाता हूँ, आज मैंने ये बनाई है, आपको भी कोई अगर problem है, तो जरूर मुझे question भेजिए, और मैं उनका solution जो है, जरूर, उसका एक doubt clearing session में जरूर बना हुगा, चलिए, चैनल को please subscribe कर लीजिए, बहुत important है, अगर आपको ये video पसंद है, आपको लगता है कि मैं आपकी एगर help कर रहा हूँ, आपके questions को मैं solve कर रहा हूँ, तो please यहाँ पे subscribe का button दबाईए, और please video को like कीजिए, अगर आपके मन में कोई भी doubt है, तो नीचे comment कीजिए, अगर आपको बुच समझ में नहीं आ रहा है, तो please मुझे mail करिए, मैं आप फिर से मुलाकात होगी, वैसे शाम को भी हम एक और lecture करने वाले हैं, शाम को तकरीबन 6 बजए के तकरीबन, तो शाम को दुबारा मुलाकात होगी, thank you and have a nice day, bye